madhya pradesh के एक डिग्री कॉलेज में डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक स्टडीज के सिलेबस से kargil युद्ध का चैप्टर हटाए जाने पर विवाद खड़ा हो गया। बताया गया कि सिलेबस को कम करने के लिए यह कदम उठाया गया, जिसके तहत डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक स्टडीज के नए सिलेबस में kargil युद्ध की जगह प्रॉक्सी वॉर को शामिल किया गया।
2019 और 20 में जो सिलेबस में बदलाव किया गया है उसमें kargil वार को हटा दिया गया। आप देख सकते हैं कि ये जो 2017 और 18 का सिलेबस है जिसमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये जो kargil वॉर है 1999 का, इसमें इसको शामिल किया गया है, लेकिन अभी हाल ही में जो नया सिलेबस आया है वो हटा दिया गया है।
भोपाल के इस डिग्री कॉलेज ने इसके पीछे सिलेबस को कम करने की दलील दी।
हर यूनिट से एक एक चैप्टर विड्रॉ किया गया है बड़ा होने की वजह से। साल भर में बच्चा 2 पेपर पढ़ गया एक क्लास में, पहले 4 पेपर पढ़ रहा था वो।
हालांकि कॉलेज की दीवारों पर kargil युद्ध की जानकारी वाले पोस्टर लगे हुए दिखाई दिए, लेकिन सिलेबस में बदलाव का फैसला बीजेपी को रास नहीं आया, जिसके बाद पार्टी ने सिलेबस से kargil युद्ध का चैप्टर हटाने पर सवाल उठाए और कॉलेज के फैसले पर सख्त ऐतराज जताया।
वो घटनाक्रम जिसमें हमारी सेना ने pakistan को नाको चने चबवा दिए थे, उस वीरता को यदि सिलेबस से हटाया गया तो ये बहुत आपत्तिजनक है।
वहीं विवाद बढ़ने के बाद सरकार ने फैसले पर फिर विचार करने की बात कही।
नहीं, मैं नहीं समझता कि kargil युद्ध के बारे में क्यों नहीं पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे, लेकिन ये बात जो आप कह रहे हैं भी संज्ञान में नहीं है। निश्चित तौर पर बात करेंगे, चर्चा करेंगे शिक्षा मंत्री से।
बिहार के पश्चिम चंपारण में नदी में नहाने गए दो बच्चों में से एक बच्चा पानी में डूब गया। बताया गया कि दोनों बच्चे जब पानी में डूबने लगे तो वहां मौजूद कुछ लोगों ने एक बच्चे को बचा लिया, लेकिन दूसरा बच्चा पानी में डूब गया, जिसके बाद नदी के पास लोगों की भीड़ जुट गई और वहां मातम पसर गया। गांव के लोगों ने एक लंबी रस्सी के सहारे बच्चे की तलाश करनी शुरू कर दी। रस्सी का एक छोर नदी के किनारे खड़े लोगों ने पकड़ा, जबकि दूसरा छोर नदी में बच्चे की तलाश में जुटे गांव के लोगों ने पकड़ा था। गांव के लोगों का आरोप है कि सूचना मिलने के कई घंटों बाद भी प्रशासन की तरफ से कोई मौके पर नहीं पहुंचा।
स्थिति अवगत होने के बाद भी 2 घंटे तक प्रशासन मौन है। सीओ साहब का फोन बंद आ रहा है, बीडीओ साहब फोन नहीं उठा रही हैं।
कई घंटों तक तलाश के बाद भी बच्चे का पता नहीं चला, लेकिन कुछ घंटों बाद मौके पर एनडीआरएफ की टीम ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। गुजरात में ठाकुर समुदाय की एक पंचायत ने प्रेम विवाह पर पाबंदी लगा दी। पंचायत की बैठक में ठाकुर समुदाय के लोगों के लिए कई और नियम भी बनाए गए,
जिन्हें उत्तर गुजरात के 12 गांवों की ठाकुर पंचायत ने सामाजिक संविधान बताया। पंचायत ने लड़कियों को सुधारने की जिम्मेदारी उनके माता पिता पर थोप दी और आदेश दिया कि अगर ठाकुर समुदाय की लड़की ने किसी दूसरी जाति के लड़के से शादी की तो माता पिता को 1.5 लाख जुर्माना भरना होगा। अगर ठाकुर समुदाय के लड़के ने दूसरी जाति की लड़की से शादी की तो उसके माता पिता पर 2 लाख रुपए का जुर्माना लगेगा। साथ ही पंचायत ने नाबालिग लड़कियों को मोबाइल फोन से दूर रखने का भी फरमान सुनाया।
छोटी बच्ची है वो 10 से 17 साल के बीच में, उसको एक मोबाइल की बात की थी कि भाई वो मोबाइल नहीं रखना।
ठाकुर समुदाय का दावा है कि कम उम्र की लड़कियां मोबाइल फोन से दूर रहेंगी तो उनके बहकने की आशंका कम होगी, लेकिन बनासकांठा जिले में हुई एक पंचायत के इस फैसले पर विवाद भी शुरू हो गया।
हालांकि ठाकुर समुदाय ने दावा किया कि समाज के लोगों की मर्जी से सामाजिक संविधान बनाया गया,
इसका लिए हम बहुत पालन करेंगे सब लोग, इससे लोगों में बहुत सुधार आएगा।
लेकिन ठाकुर समुदाय के नेता और पूर्व विधायक अल्पेश ठाकुर ने माना कि पंचायत को लड़कों और लड़कियों में भेदभाव नहीं करना चाहिए था।
ना कि सिर्फ बच्चियों को, बच्ची लड़के और लड़की दोनों को नहीं करना चाहिए था, इस तरह का उनको बनाना था।
वहीं विधायक गनीबेन ठाकुर ने इस मामले पर अपनी राय बताना भी ठीक नहीं माना।
जो बातें बताई हुई है उसमें मोबाइल की बात हो, एजुकेशन की बात हो, उसके बारे में मुझे कुछ कहना सही नहीं है।
ठाकुर समुदाय के